दोस्तों, अदानी ग्रुप को बहुत बड़ी राहत मिल चुकी है। यानी जो एक्सपर्ट कमेटी बनाई थी सुप्रीम कोर्ट ने, उन्होंने एक तरह से क्लीन चिट दे दी है अदानी ग्रुप को। यहाँ पे देख सकते हो कि उनका कहना है कि अभी तक जो जांच की गई है सेबी के द्वारा, उस जांच में किसी प्रकार की कोई अनियमितता नहीं पाई गई, यानी कोई भी कानून का उल्लंघन नहीं हुआ है। लेकिन अब इसी मामले को लेकर विपक्ष फिर से हमलावर हो चुका है और विपक्ष का कहना है कि ये आप देख सकते हो कि एक तरह से क्लीन चिट देने की कोशिश की जा रही है। अभी जांच पूरी हुई नहीं है, उसके पहले ही क्लीन चिट दी जा रही है, जबकि हमने पहले ही कहा था जेपीसी ही इसमें एक तरह से इसका निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि आखिर इसमें क्या घपला हुआ है। तो कुल मिला के वो फिर से अपनी पुरानी मांग मांगने को तैयार हो चुके हैं। इसका मतलब यह है कि अभी भी ये मामला आगे बढ़ता हुआ दिखाई देगा, लेकिन सेबी के पास तीन महीने का वक्त है जिसमें सेबी को अपनी पूरी जांच करके रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में सौंपनी है। तो क्या अदानी ग्रुप इस मुसीबत से निकल जाएगा? वैसे अगर आप देखें तो अदानी ग्रुप के शेयरों में भारी गिरावट हुई और उसके पीछे कुछ बड़ी वजह जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। और क्या मंडे से फिर से एक शानदार तेजी की शुरुआत होगी? क्या इस समय हमें अदानी ग्रुप के शेयरों में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अदानी ग्रुप और हिंडनबर्ग मामले में एक्सपर्ट कमेटी ने शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी है। कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि अदानी समूह और हिंडनबर्ग के विवाद के मामले में सभी जांच को समय से पूरा करने की जरूरत है। एक्सपर्ट पैनल ने मौजूदा वक्त में निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता कि कीमतों में किसी प्रकार का हेरफेर हुआ है और सेबी इस मामले की जांच करने में विफल रही है, ये भी कहना गलत है। रिपोर्ट में साफ-साफ कहा गया है कि मौजूदा नियमों या कानूनों का प्रथम दृष्टया में किसी प्रकार से कोई उल्लंघन नहीं पाया गया, यानी उनके हिसाब से अदानी ग्रुप ने किसी प्रकार की कोई भी यहाँ पे कानून के मामले में गलती नहीं की है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि भारत के मार्केट यानी सेबी ने अदानी समूह की संस्थाओं के स्वामित्व के संबंध में अपनी जांच में निष्कर्ष पेश किए हैं। एक्सपर्ट कमेटी का यह भी कहना है कि इसी साल 24 जनवरी के बाद अदानी के शेयरों में रिटेल निवेशकों का निवेश बढ़ा है, यानी रिटेल निवेशकों ने जम के खरीदारी की है। इस हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद भी भारतीय शेयर बाजार पूरी तरह से अस्थिर नहीं था। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि अदानी के शेयरों में गिरावट की वास्तव में जो वजह थी उसकी वजह से बहुत ज़्यादा गिरावट हुई है और हिंडनबर्ग की वजह से ही ये गिरावट हुई है। तो सुप्रीम कोर्ट में यह भी कहा गया है कि अदानी की वजह से बाजार को किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं हुआ, बल्कि इस गिरावट का फायदा उठा के रिटेल निवेशकों ने काफ़ी अच्छी खरीदारी भी की अदानी ग्रुप के शेयरों में। सुप्रीम कोर्ट की ओर से गठित एक्सपर्ट कमेटी ने रिपोर्ट में यह भी कहा है कि अदानी ग्रुप ने सभी लाभकारी मालिकों का खुलासा किया है, यानी जो बार बार कहा जाता कि इसके जो ओनर है उनके बारे में बातें छुपाई जा रही है, ये बात यहाँ पे गलत साबित होती है। और कहा जा रहा है कि जो भी इसके लाभकारी मालिक थे उन सब की जो भी टोटल डिटेल जानकारी वो अदानी ग्रुप ने साझा की है। ये भी कहा कि सेबी ने ऐसा कोई आरोप नहीं लगाया है कि वे अदानी के ग्रुप के लाभकारी मालिकों की घोषणा को खारिज करें। यानी अदानी ग्रुप की तरफ से जो इसके ऑनर बताए गए उनको लेकर किसी प्रकार का उनको कोई भी डाउट नहीं है। और हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद अदानी की रिटेल हिस्सेदारी में भी वृद्धि हुई है। रिपोर्ट में साफ साफ कहा गया है कि मौजूदा नियमों का या कानूनों का प्रति किसी प्रकार से कोई उल्लंघन नहीं किया गया है। एक्सपर्ट कमेटी ने यह भी कहा कि सेबी की ओर से की जा रही जांच अभी भी जारी है। सेबी ने सुप्रीम कोर्ट के से समय और मांगा है, लेकिन अभी तक की जांच में सेबी को अदानी समूह के खिलाफ केस बनता नजर ही नहीं आ रहा है। यानी सेबी की तरफ से इस समय अदानी ग्रुप पूरी तरह से पाक साफ दिखाई दे रहा है। हालांकि अदानी ग्रुप से जुड़ी तेरह विदेशी संस्थाओं पर पूरी तरह से अभी रिपोर्ट जारी है, तो उसके जाँच हो रही है, उसके बाद में ही पता चलेगा। दो साल 2018 से ही नियमों में कुछ बदलाव की वजह से विदेशों से जो जानकारी जुटाने में सेबी को थोड़ी समस्या आ रही है, लेकिन उनकी जानकारी भी जल्दी आ जाएगी। तो यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट में बात हुई, सुप्रीम कोर्ट में उसमें कुछ खास बातें अगर देखें तो पहली नज़र में किसी कानून का कोई उल्लंघन नहीं हुआ है। शेयरों की कीमत बढ़ने में कानून का किसी प्रकार से कोई उल्लंघन नहीं किया गया है। सेबी को कीमतों में बदलाव की पूरी जानकारी पहले से थी। अदानी ग्रुप ने शेयरों की कीमतों को किसी प्रकार से प्रभावित नहीं किया है। अदानी की कंपनियों में गैर कानूनी निवेश के सबूत किसी प्रकार से कुछ भी नहीं मिले। संबंधित पार्टी से निवेश में नियमों का उल्लंघन बिल्कुल नहीं हुआ है। अदानी समूह ने लाभ पाने वाले मालिकों के नाम भी उजागर किए। सेबी ने अदानी ग्रुप से मिली जानकारी को गलत नहीं बताया। न्यूनतम पब्लिक शेयर होल्डिंग को लेकर भी कानून का पालन किया गया है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद अदानी ग्रुप में रिटेल निवेशकों का हिस्सा भी बढ़ा है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद अदानी ग्रुप ने निवेशकों को राहत देने की कोशिश भी की है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद शॉर्ट सेलरों ने प्रॉफिट भी कमाया, इसकी जांच की जाए। यानी जो शॉर्ट सेलर ने इसमें जम के प्रॉफिट कमाया उसके ऊपर जांच होनी चाहिए। ये तमाम निष्कर्ष आखिरी ने, क्योंकि सेबी अभी जांच कर रही है। तो कुल मिला के इस मामले में अब एक तरह से देखें तो अदानी ग्रुप तो पाक साफ निकलता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन हिंडनबर्ग ही यहाँ पे एक तरह से मुलजिम साबित हुआ दिखता हुआ दिखाई देगा। सुप्रीम कोर्ट में एक्सपर्ट कमेटी ने यह भी कहा है कि अदानी ग्रुप ने रिटेल निवेशकों का भरोसा बनाने के लिए कई कदम भी उठाए। एक्सपर्ट कमेटी ने कहा है कि अदानी ग्रुप के शेयरों में रिटेल निवेश 24 जनवरी के बाद कई गुना बढ़ा है। रिपोर्ट में कहा गया कि अदानी ग्रुप की ओर से उठाए गए कदमों में विश्वास पैदा करने की मदद मिली है और शेयरों के भाव अभी फिलहाल स्टेबल है। कमेटी ने कहा है कि अदानी ग्रुप ने अपने कर्ज को कम भी किया है। एक प्राइवेट इक्विटी निवेशक ने यहाँ पे करीब टू बिलियन से ज़्यादा का निवेश किया, जिसकी वजह से अदानी ग्रुप के शेयरों में निवेश आया। उसके बाद में एक लोगों की तरफ भरोसा भी बना। अदानी ग्रुप की बैलेंस शीट में कर्ज कम हो रहा है। ग्रुप ने पिछले चार महीनों में ही 300 करोड़ रुपए की डॉलर की वैल्यू के लोन के चुका है, गिरवी शेयरों को भी छुड़ा है और बॉन्ड्स होल्डर को भुगतान भी किया है। प्रमोटर ने बीते तीन वर्षों के दौरान ही कर्जों को चुकाकर गिरवी शेयरों को काफ़ी कम कर दिया है। इससे इस साल में ये जो है सबसे बड़े, बहुत सालों के बाद पहली बार बहुत बड़ा भुगतान किया है। अदानी ग्रुप ने अंबुजा सीमेंट के अधिग्रहण से संबंधित 2.15 बिलियन डॉलर वैल्यू के margin link share back finance का भी भुगतान समय से पहले कर दिया है, जिसकी डेडलाइन 31 मार्च 2023 थी।
इसके अलावा अदानी ग्रुप ने अंतर्राष्ट्रीय बैंकों और भारतीय वित्तीय संस्थानों को 2025 में मैच्योर होने वाले करीब 7,374 करोड़ के शेयर बैक फाइनेंस को भी पहले से समय से पहले भुगतान किया है और ये बहुत बड़ी बात है। तो काफ़ी अच्छा विश्वास पैदा होने वाले कदम उठाए गए अदानी ग्रुप की तरफ से और इसकी तारीफ भी की गई एक तरह से देखें तो। कंपनी के टोटल एसेट की बात करो 3.91 लाख करोड़ रुपीस तक है, जो 31 मार्च का आंकड़े के हिसाब से, लेकिन सामने जो कर्ज है वो 2.27 लाख करोड़ रुपीस का है। तो कुल मिला के कर्ज के सामने इनका एसेट काफ़ी ज़्यादा है, इस वजह से वो अपने आराम से कर्ज को चुका पाएंगे। और ये जो सबसे जो बड़ी बात है कि भरोसा लगातार कायम है, रेटिंग एजेंसी अभी इस समय रेटिंग अच्छी दे रही है। इसके अलावा जो इंटरनेशनल बैंक है वो भी अदानी ग्रुप के साथ खड़े है। तो ये जो सारी बातें साबित होती है कि अदानी ग्रुप मजबूती के साथ आगे बढ़ सकता है। अब यहाँ पे इस मामले को लेकर कांग्रेस की तरफ से जो समिति गठित की थी उनके ऊपर जो रिपोर्ट उन्होंने पेश की उसके ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं। उनका कहना है कि स्टॉक से कथित छेड़छाड़ के मामले में क्लीन चिट दिए जाने पर कांग्रेस ने फ्राइडे को कहा कि समिति का निष्कर्ष पूर्व अनुमानित है, लेकिन समूह को क्लीन चिट देने के लिए रिपोर्ट को घुमा देना पूरी तरह से गलत है। तो यहाँ पे जो छः सदस्य की जो कमेटी बनाई गई थी उन्होंने जिस तरह से यहाँ पे रिपोर्ट दी है उसके हिसाब से इस समय जो विपक्ष है उनसे बिल्कुल सहमत नहीं, उनके हिसाब से ये पूरी तरह से जो रिपोर्ट है इसमें किसी प्रकार को हम मानने को तैयार नहीं है। और उनका कहना है कि इस सब पूरे मामले की जांच के लिए जेपीसी का गठन होना चाहिए था और ये रिपोर्ट से साफ जाहिर हो रहा है कि एक तरह से क्लीन चिट देने के लिए ही रिपोर्ट बनाई गई थी और इस कमेटी ने वो सब कर दिया है। तो कुल मिला के आप देख सकते हो कि ये पूरी रिपोर्ट को मानने को बिल्कुल विपक्ष तैयार नहीं है। जबकि यहाँ पे जो सबसे बड़ी गौर करने वाली बात है कि ये जो छः सदस्यों का जो पैनल बनाया गया था इस कमेटी के अंदर कोई भी सरकार का नुमाइंदा नहीं था, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने ही सबको अपॉइंट किए थे जो अपने अपने सेक्टर के प्रोफेशनल थे और एक तरह से वो पूरी तरह से निष्पक्ष थे। और फिर भी अगर उनके ऊपर सवाल उठाया जाता है तो ये बहुत ही गलत बात है, क्योंकि उस जांच का उनको हमें सम्मान तो करना ही चाहिए। अब जैसे कि अदानी ग्रुप के शेयरों में जो गिरावट हुई उससे पहले करीब 10 अरब डॉलर डूबा है एक सप्ताह के अंदर, और इसके पीछे वजह है कि एमएससीआई इंडेक्स ने जो कदम उठाया, अदानी ग्रुप की दो कंपनियों को इंडेक्स से बाहर कर दिया, उसने एक माहौल पूरा निगेटिव बनाया, उसके बाद में भारी गिरावट का माहौल बना और शेयरों में गिरावट भी हुई। लेकिन ये गिरावट थम चुकी है फ्राइडे से, जब ये पॉजिटिव खबर निकल कर आएगी सुप्रीम कोर्ट में इस मामले में जो फैसला है उस अदानी ग्रुप के फेवर में आ सकता है, ऐसा थोड़ा अंदाजा है। उसके बाद में मामला पूरी तरह से पॉजिटिव हुआ है। ये जो गिरावट हुई इसके पीछे दूसरी एक और बड़ी वजह है कि Adani enterprises qualified institutional replacement के माध्यम से फंड रेज करने जा रहे हैं और इससे कहा जा रहा है कि इक्विटी को लेकर कुछ चिंताएं सामने आ गई है कि एक्सपर्ट के मुताबिक अगर क्यूआईपी इशू में शेयरों की कीमत काफ़ी कम रखी जाती है तो फिर इससे कमजोरी के संकेत के रूप में देखा जाएगा, उसका भी कुछ निगेटिव इफेक्ट देखने को मिला, उस वजह से गिरावट हुई है। लेकिन कुल मिला के माहौल पॉजिटिव बना है और आने वाले समय फिर से एक तेजी का दौर भी शुरू होगा। जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर उनको अच्छे शेयरों में निवेश शुरू करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.